ऐसे ही सुंदर हेयर स्टाइल्स को देखने के लिए और सीखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
तो सबसे पहले आपको दोस्तों ईयर टू ईयर सेक्शन निकालना है। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने ईयर टू ईयर सेक्शन निकाला हुआ है और सेंटर पार्ट निकाला हुआ है। और उसके बाद से ईयर टू ईयर के पीछे हम यहाँ पे क्राउन सेक्शन निकाल रहे हैं। तो ऐसा आपको सेक्शन निकाल लेना है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो यहाँ पे क्राउन सेक्शन हमने निकाल लिया है और इसके अंदर हम पफ बनाएंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने छोटा सेक्शन निकाला है और आपको छोटे-छोटे पार्ट में ही बैक कॉमिंग करनी होती है। तो यहाँ पे हम बैक कॉमिंग कर रहे हैं पफ के लिए और बैक कॉम करने के बाद स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ किया है ताकि जो हमने बैक कॉम किया है वो ओपन ना हो, खुले नहीं। उसके बाद हमने एक और सेक्शन लिया है और यहाँ पे हमने सबसे पहले स्प्रे डाला है। स्प्रे इसलिए डाला है कि अगर हम बैक कॉम करते तो वो ईजिली हो जाता है बैक कॉम। और उसके बाद भी आप स्प्रे कर सकते हैं, बैक कॉम के बाद भी स्प्रे कर सकते हैं ताकि वो खुले नहीं। उसके बाद ये लास्ट का सेक्शन है, इसके अंदर भी हमने सबसे पहले स्प्रे किया है ताकि अगर हम बैक कॉम करें तो वो ईजिली हो जाए, इसलिए हमने सबसे पहले स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे किया है। उसके बाद हम बैक कॉम कर रहे हैं और बैक कॉम करने के बाद भी आप स्प्रे कर सकते हैं ताकि आपका जो बैक कॉम है वो ओपन ना हो, खुले नहीं, इसलिए आप स्प्रे कर सकते हैं। उसके बाद अच्छे से आपको कोम करना है ताकि जो बैक कॉम आपने किया है वो बाहर की तरफ दिखाई ना दे, इसलिए आपको अच्छे से कोम करना है, स्मूथ करना है, बिल्कुल सेक्शन बिल्कुल नीट एंड क्लीन आना चाहिए, बिल्कुल भी रफनेस नहीं दिखा दिखाई देना चाहिए। उसके बाद से हमने सारे बालों को एक साथ पकड़ लिया है जो हम जिसके अंदर हमने बैक कॉम किया था। और यहाँ पे हम रबर लगा रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं हम यहाँ पे रबर से पोनी बना रहे हैं। तो ऐसा आपको पोनी बना लेना है। तो यहाँ पे हमने पोनी बना लिया। उसके बाद से फ्रंट सेक्शन में हमने यहाँ पे साइड सेक्शन लिया और साइड के साइड सेक्शन में भी हमने टू पार्ट में सेक्शन को डिवाइड किया था। और इस टू पार्ट में भी आप देख रहे हैं यहाँ पे ब्रेड बनानी है, तो इसलिए हमने यहाँ पे फोर लेयर चोटी कर लिया। सबसे पहले अप एंड डाउन किया है और जो पीछे का सेक्शन है उसको उठा के हमने नेक्स्ट सेक्शन पे रखा हुआ है। उसके बाद से फ्रंट वाले सेक्शन को अप किया है। अप करने के बाद हमने एक और सेक्शन इसके अंदर मिक्स करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रंट वाले सेक्शन के साथ हमने मिक्स किया है। उसके बाद से डाउन जाएगा सेक्शन, फिर उसके बाद से अप आएगा। लास्ट वाले पे जैसे ही जाएगा लास्ट वाला सेक्शन नेक्स्ट जो लेयर है उसके ऊपर आ जाएगा। उसके बाद से फिर आगे से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले सेक्शन को अप रखेंगे ऊपर की तरफ और उसके बाद से आप एक लेयर उसके उसके साथ ही आपको मिक्स करना है और उसके बाद से फिर आपको अप एंड डाउन सेक्शन करना है, अप डाउन अप करना है। और लास्ट वाला जो सेक्शन है वो लास्ट वाला सेक्शन नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर आएगा। उसके बाद आप आगे से फिर स्टार्ट करेंगे अप, और अप करने के साथ ही आपको एक लेयर ऐड करनी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
अप करने के बाद फिर डाउन करना है, डाउन करने के बाद फिर अप करना है और जो लास्ट वाला, जो लास्ट का जो सेक्शन था वो नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर आएगा। फिर उसका फ्रंट से फिर दोबारा से स्टार्ट करना है। आप जैसे करेंगे ऊपर की तरफ जैसे लेयर को रखेंगे उसके साथ एक और लेयर मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर डाउन जाएंगे, नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, ऐसे करके आपको ये ब्रेड बनानी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे हमने बताया सेम ऐसी बनानी है। और जब भी आपकी ब्रेड थोड़ी सी बन जाए तो आप इसको थोड़ा थोड़ा ओपन करना चालू करेंगे। तो यहाँ पे मैं ब्रेड वैसे बना रहा हूँ जैसे कि आपको बताया मैंने, अप एंड डाउन करना है। अब इसके साथ हम क्या कर रहे हैं, लेयर मिक्स नहीं कर रहे हैं, ओनली बस फोर लेयर के साथ ही इस ब्रेड को कंप्लीट कर रहे हैं। तो ये जो ब्रेड है हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है और इसके साथ ही हम इसको ओपन भी करेंगे और दोनों तरफ से हम पीछे की तरफ से और आगे की तरफ से ही स्प्रेड करना है। जो ये ब्रेड है इसका पीछे का पार्ट और आगे का पार्ट ही स्प्रेड करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। तो ये हमने पीछे का पार्ट ओपन किया, उसके बाद हम आगे वाले पार्ट को भी ओपन करेंगे, उसको स्प्रेड करेंगे, उसको खोलेंगे लेयर को, ताकि जो ब्रेड है वो काफ़ी सुंदर नज़र आए, थोड़ी सी ब्रॉड नज़र आए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। इससे पहले आप देख देख रहे थे बिल्कुल पतला सा लुक आ रहा था, मगर जैसे हमने इस लेयर को जैसे हमने ओपन किया है वैसे ही हमारी जो ब्रेड है काफ़ी सुंदर नज़र आ रही है और ब्रॉड भी नज़र आ रही है, चोटी जो है वो चौड़ी नज़र आ रही है। तो ऐसा आपको करना है, स्प्रेड कर लेना है फिंगर टिप की हेल्प से, और पीछे की तरफ से और आगे की तरफ से ही आपको स्प्रेड करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और हमने बस शुरुआत में ही हमने सेक्शन ऐड किए थे इस ब्रेड के अंदर, और जो लास्ट में जो जैसे कि आप देख रहे हैं चार पांच लेयर ऐड हमने किया है, उसके बाद से हमने कोई भी लेयर इसके साथ ऐड नहीं किया है। जो फोर लेयर चोटी थी उसके साथ ही हमने पूरी ब्रेड को कंप्लीट किया है। तो ठीक ऐसे ही आप बना सकते हैं इस ब्रेड को। तो ये ब्रेड हमारी पूरी कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों। उसके बाद से हम एक और फ्रंट में सेम ऐसे ही हम ब्रेड बनाएंगे। इसके अंदर भी हमने फोर लेयर सबसे पहले स्टार्ट किया और इसके अंदर हम अप एंड डाउन फिर देन अप करेंगे और पीछे वाली जो लेयर है उसको उठा के हम नेक्स्ट वाली लेयर के ऊपर रखेंगे और फिर आगे से स्टार्ट करेंगे। जैसे हम अप करेंगे उसके साथ आप एक लेयर ऐड करेंगे।
तो आगे वाली लेयर के साथ ही हमने लेयर को ऐड कर दिया है जो एक्स्ट्रा हमने ऐड किया है। उसके बाद से हमने डाउन किया है, फिर लास्ट वाले के ऊपर हमने रखा है और पीछे वाला जो सेक्शन था उसके आगे वाले सेक्शन के ऊपर उठा के रखा है। फिर हमने अप किया है, आगे वाला सेक्शन हमने अप किया है और उसके साथ ही हम लेयर को ऐड कर रहे हैं। तो हमने ये लेयर को ऐड कर दिया। उसके बाद से सेक्शन को करेंगे डाउन, डाउन करने के बाद फिर अप करेंगे और पीछे वाली जो सेक्शन है वो नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर उठा कर रखेंगे और उसके बाद से फिर अप करेंगे और फिर ये सेक्शन को ऐड करेंगे। तो सेक्शन जैसे कि आप देख रहे हैं हम बिल्कुल स्ट्रेट सेक्शन ले रहे हैं, तो ऐसे ही आपको सेक्शन स्ट्रेट ही लेना है। और उसके बाद से फिर आप डाउन करेंगे और फिर उसके बाद से अप करेंगे और पीछे वाले सेक्शन को उठा के नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर रखेंगे। फिर उसके बाद से हमने एक और सेक्शन लिया है, इसको भी हमने अप किया है, अप वाले सेक्शन के साथ ही हमने मिक्स किया है और डाउन फिर अप किया है और पीछे वाले सेक्शन को उठा के नेक्स्ट वाले सेक्शन के ऊपर रखेंगे। फिर उसके बाद से अप करेंगे। अप करने के बाद फिर हमने एक और सेक्शन लेना है दोस्तों और इसके साथ हमने ब्रेड को मिक्स कर दिया। और जैसे कि आप देख रहे हैं अप एंड डाउन करके हमने इस ब्रेड को बनाया है, सेम ऐसे ही आपको करना है। तो अब हमने सेक्शन को ऐड नहीं करना है, जितना आप देख रहे हैं इतने ही हमने सेक्शन को ऐड किया है, जो एक्स्ट्रा हमने हेयर जो ऐड किए हैं इसके साथ। अब क्या कर रहे हैं हम, थोड़ी सी ब्रेड बनाने के बाद हम ओपन कर रहे हैं पीछे की तरफ से, जिसके जिसके साथ हमने हेयर को ऐड किया है उसी को हम अभी हमने ओपन किया है। और उसके बाद से हम फिर ब्रेड बना रहे हैं। अप एंड डाउन करके ही बनाना है, जैसे कि आपको बताया हमने पहले भी, अप एंड डाउन फिर अप फिर डाउन, ऐसे करके आपको बनाना है। और अब हम ब्रेड को ओपन कर रहे हैं तो आप देखेंगे कितनी सुंदर ब्रेड नज़र आ रही है। मगर जब आप जब आप जब तक आप इस ब्रेड को खोलते नहीं हैं तब तक बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है ब्रेड, बिल्कुल चिपकी चिपकी सी और बिल्कुल पतली सी एक ब्रेड आती है। मगर जैसे आप इसको साइड साइड से लेयर को ओपन करते हैं काफ़ी सुंदर नज़र लगने लगती है ब्रेड। और खुलने के बाद ये ब्रेड जो है काफ़ी ये चौड़ी भी हो जाती है। तो ऐसे आप ब्रेड को बना लेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और दोस्तों BASIC चीज़ों के ऊपर भी मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं, अगर आपने नहीं देखे तो वो वीडियोस ज़रूर देखें दोस्तों। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उन वीडियोस का मैंने लिंक डाला हुआ है, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं दोस्तों। I am sure आपके सारे काम की ये वीडियोस हैं, तो आप उसको ज़रूर देखें। जैसे कि बैक कॉमिंग पफ कैसे बनाते हैं, बैक कॉम आपने किया हुआ है तो उसको ओपन कैसे करना है, उसको खोलना कैसे है बिल्कुल ईजी वे में, तो उसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाया हुआ है। अगर आप मार्केट में डमी परचेस करने जा रहे हैं तो आपको क्या चीज़ देख के डमी परचेस करनी चाहिए। ऐसे अगर आप मार्केट में मशीनें परचेस करने जा रहे हैं तो आपको क्या चीज़ देख के मशीनें परचेस करनी चाहिए। आपके पास डमी है, आपको नहीं पता उसको कैसे वॉश करते हैं, कैसे मेंटेन करते हैं, इसके ऊपर भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया, तो उस वीडियो को ज़रूर देखें।
फेस शेप के अकॉर्डिंग कैसे hairstyle बनाते हैं, इसके ऊपर भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है। प्रोडक्ट नॉलेज के ऊपर भी वीडियो बनाया है कि hairstyling में कौन से कौन से प्रोडक्ट यूज़ होते हैं, इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है। तो ये सारी तमाम वीडियोस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसके लिंक छोड़े हुए हैं, तो आप इन वीडियोस को ज़रूर देखें दोस्तों। तो अभी हमने नीचे से सेक्शन को लिया है जैसे कि आप देख रहे थे, और सेक्शन को हमने डिवाइड किया है, छोटा सेक्शन लिया है। और ये जो मशीन मैं यूज़ कर रहा हूँ ये सिक्सटीन एम एम की है, सोलह एम एम की मशीन है ये। तो ये कर्लिंग मशीन आप सोलह एम एम की यूज़ करेंगे तो सेम टू सेम ऐसे ही कर्ल मिलेगा। तो मैंने सारे कर्ल्स को पहले ही कर लिए हैं, बट मैंने आगे का सेक्शन दिखाने के लिए ये सेक्शन छोड़ा हुआ था कि कर्ल कैसे करने हैं। और ये जो मैं मशीन यूज़ कर रहा हूँ यही मशीन से मैंने सारे कर्ल्स किए हैं। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, इस वजह से मैंने सबसे पहले कर्ल्स कर लिए हैं। बस एक ये सेक्शन छोड़ा है साइड का, जिससे कि आपको पता चल पाए कि इसके अंदर मैंने कैसे कर्ल्स किए हैं और कौन सी मशीन से कर्ल किए हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं सिक्सटीन एम एम की कर्लिंग मशीन से मैं कर्ल कर रहा हूँ और बिल्कुल छोटे छोटे सेक्शन लेके ही मैंने कर्ल किया है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। और यहाँ पे हम कर्ल्स करने के लिए, फ्रंट में कर्ल करने के लिए हमने एक छोटा सा सेक्शन छोड़ा है और उसके बाद से फिर दोबारा से हमने सेम वैसे ही कर्ल कर रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में। और दोस्तों अभी तक आपने फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप फॉलो कर सकते हैं, हमारे सेम इसी नाम से magic techniques by Chandra Prakash Patel के नाम से आप फॉलो कर सकते हैं। आप सभी को पता है दोस्तों यूट्यूब के ऊपर हमारी वीडियोस आती हैं, मगर फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हमें hairstyling से रिलेटेड फ़ोटोज़ और क्लासेस की अपडेट आती रहती है, तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। और हमारी क्लासेस दिल्ली के अंदर और कोलकाता के अंदर भी होती रहती है। अगर आप दिल्ली से हैं और कोर्स करना चाहते हैं तो आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं क्लासेस की अपडेट। और WhatsApp और फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को मैसेज करके पूछ सकते हैं। अगर आप कोलकाता से हैं तो भी आप मेरे को WhatsApp करके पूछ सकते हैं और फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि कर्ल हम जो सिक्सटीन एम एम से कर रहे हैं राउंड करके सेम ऐसे आपको करना है, तब तो आपको ये लुक ज़रूर मिल जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मेरे को WhatsApp कर सकते हैं, हमारे double nine double one four one eight three four seven वाले नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। hairstyling से रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मेरे को बेझिझक पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं हम छोटे छोटे सेक्शन लेके कॉल कर रहे हैं, तो सेम ऐसे ही आपको करना है दोस्तों। ज़्यादा बड़े सेक्शन नहीं लेने हैं, नहीं तो मशीन के अंदर अच्छे से आ नहीं पाएगा और जिसकी वजह से अच्छे से कर्ल नहीं हो पाएगा और फिर थोड़ी देर बाद खुल जाएगा।
इसलिए दोस्तों आपको छोटे-छोटे सेक्शन लेके कॉयल करने हैं और कॉयल करने के बाद आप स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं। जो मैं स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ करता हूँ वो टाफ्ट हेयर स्प्रे है, तो आप यूज़ कर सकते हैं। और हेयर स्टाइलिंग के बाद दोस्तों शाइन हेयर स्प्रे ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि जब आप स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ करते हैं तो जो hairstyle है उसकी शाइन चली जाती है। तो उसको शाइन को मेंटेन करने के लिए आप दोस्तों शाइन वाला हेयर स्प्रे यूज़ करें। आप क्रिम्पिंग करते हैं तब भी शाइन वाला हेयर स्प्रे यूज़ करें, क्योंकि क्रिम्पिंग से हेयर जो होते हैं रफ़ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं। तो उसको मेंटेन करने के लिए, शाइन को मेंटेन करने के लिए आपको शाइन हेयर स्प्रे यूज़ करना है। और जैसे कि मैंने बताया कि हेयर स्टाइलिंग के बाद आपको शाइन हेयर स्प्रे यूज़ करना चाहिए, वो इसलिए यूज़ करना चाहिए जब आप स्टाइलिंग वाले प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, जैसे स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करते हैं या फिर आप मूस यूज़ करते हैं या फिर मशीनें यूज़ करते हैं। इससे क्या होता है, हमारे जो बालों की शाइन चली जाती है। इसको मेंटेन करने के लिए आपको शाइन हेयर स्प्रे यूज़ करना होता है दोस्तों। बिल्कुल रफ हेयर hairstyle दिखता है और एक ग्लोसी लुक नहीं आता, तो इसके लिए आपको शाइन हेयर स्प्रे यूज़ करना है। और जैसे कि आप देख रहे हैं हमने सारे बालों में अच्छे से कॉयल कर लिया और जो पोनी हमने पीछे बनाई थी, पोनी के अंदर हमने डोनट वाली स्टफिंग डाला हुआ है। और उसके बाद से जैसे कि आप देख रहे हैं हम फ्रंट वाले सेक्शन को लेके यहाँ पे पिन कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक एक सेक्शन को लेके हम पिन कर रहे हैं। तो सेम एज इट इज़ आप ऐसे ही करके इसको बन को बना सकते हैं। और भी मैंने अभी रिसेंट में मैंने काफ़ी सारे hairstyle बताए हैं अच्छे अच्छे, जो आप अपने क्लाइंट को दे सकते हैं, तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें दोस्तों। और जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रंट का हमने अच्छे से यहाँ पे कॉल्स को अच्छे से सेट कर दिया है और जो ब्रेड है अब हम यहाँ पे सेट करेंगे। तो यहाँ पे हमने ब्रेड को भी ऐसे ही पिन कर लिया है, यहाँ पे अच्छे से सेट कर लिया है। और उसके बाद से साइड के जो बचे हुए बाल हैं उनको भी सेम ऐसे ही एक एक सेक्शन को लेके अच्छे से पिन करेंगे। जो हमने नीचे डोनट वाली स्टफिंग लगाई हो उसी को भी आपको पिन करना है दोस्तों। और दोस्तों आपको ये hairstyle कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और प्लीज़ अपने दो अपने ऐसे बेस्ट फ्रेंड को ज़रूर शेयर करें जो हेयर स्टाइलिंग देखना पसंद करते हैं या सीखना चाहते हैं, तो उनको इस ये वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और आपको मेरे सिखाने का तरीका कैसा लगा वो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएगा। अगर आपका आपके काम की ये वीडियो है तो दोस्तों प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा और लाइक का बटन भी ज़रूर दबाइएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने एक एक कर्ल को लेकर अच्छे से पिन किया है, तो आप ऐसे ही पिन करेंगे और नीचे आपको एक बेस के लिए आप या तो स्टफिंग लगा लें, नॉर्मल स्टफिंग या फिर डोनट स्टफिंग भी लगा सकते हैं जैसे कि आपने देखा। और हम यहाँ पे शाइन हेयर स्प्रे यूज़ कर रहे हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.